तीन मुकाबलों की ओडिया एस सीरीज में भारत ने जिंबावे को 3-0 से हराया लेकिन कौन से हैं वो 5 भारती ए खिलाडी जिन्नोंने परफॉर्मेंस से कहर बर पाया कौन से 5 खिलाडियों के उपर जाएगा भारत की सीरीज में क्लीन स्वीप का श्रे उसके बारे में करेंगे बादचीत इस वीडियो में अंतक बने रहेगा हमारे साथ क्रिकेट इनिडिया के चानल पेयाब मैं हूँ आपके साथ लक्षित हम सभी ने देखा भला भारत की पहले गिंद बाजी हो या फिर आकरी मुकाबले में भारत की पहले बले बाजी हो हाला कि भारत को पहले बले बाजी करते हुए थोड़ा सा दबदबा जरूर महसूस करना पड़ा जब दूसरी पारी में एक बार लग रहा था कि जिम्भाव रहता है और सफल 290 रनों के रंचे इसको पूरा करने के लिए लेकिन अब बात करते हैं उन टॉप 5 खिलाडियों की जिनके परफॉर्मेंस के चलते बारत ने सीरीज पे कबजा किया है नंबर एक पर आता है वो खिलाडी जिसका शतक रहे गया था वेस्ट एंडीज में लेकि 222 के आवरेज से 245 रन बनाए हैं तीन मुकाबले जब शुबमन गिल को मौका मेला तब इस खिलाडी ने परफॉर्म किया है पहले मुकाबले में नाबाद रहे 81 रन बनाकर रन तक और आखरी मुकाबले में 130 रन बल्ले से आए जो दर्शाता है शुबमन गिल क्यूं भारत के लिए फ्यूचर में वांडे इंटरनाशनल क्रिकेट में हो सकते हैं एक सॉलिड बाकप के कंडेंडर दूसरे नमबर पे नाम आता है इनी के साथ ही ओपनर का जिस खिलाडी ने वाइस कैप्टेंसी की भुमेका भी अच्छी तरह से निभाई और साथ ही में अपने एक्स हाला कि तब भी उन्होंने 82 रन बनाने के लिए 100 से ज्यादा गेंड़ों का यूज किया कुल मिला के शिखर दवन ने तीन मुकाबलों में 154 रन बनाए हैं दूसरे नमबर पर अगर धवन है तीसरे नमबर पर आता है नाम अक्षर पटेल का अक्षर पटेल इससे पहले हम जानते थे उन्हें मातर सिर्फ आल राउंडर स्पिनर के तौर पर लेकिन इस सीरीज में अक्षर पटेल एक नई काबिलता के साथ उबरे हैं जहां पर साबित किया अक्षर पटेल ने की वो खास पार्टनर्शिब ब्रेकर भी हैं तीसरे ओडिया मुकाबले में जब भारत को विकेट की सक दरकार थी तब आते हैं अक्षर पटेल पारी के सतरवी ओबर में और सीन मिलियम जो खिलाडी खतरनाक साबित हो रहा था उन्हें 45 के स्कोर पर LBW के चलते आउट कर दिया कुलमिला के अक्षर पटेल ने तीन मुकाबलों में 6 विकेट अपने नाम पर किये अक्षर पटेल के बाद चौथे नंबर पर इस लिस्ट में नाम आता है उस खिलाडी का जो कर रहा है वापसी इस दौरे के अंदर छे महीने के बाद क्रिकेट में रेटरन करने वाले खिलाडी दीपक चेहर टेबरी में हुई थी इंजरी बैक इंजरी जिसके बाद उन्हो बलेबाजी के साथ लाइन और लेंथ भी भुकता रखी और नई गेंदों के साथ विकेट लेने की काबिलता ने दिखाया है कि क्यों दीपक चेहर को काफी फैंस कह रहे हैं कि एशिया कप की में स्कौर्ड में रखना चाहिए स्टैंड बाय से हठा कर नमबर पांच पे आता है कि लाडी शांदार है यह या फिर यह भारत की शान है या नाम आता है इशान किशन का इशान किशन के इस दोरे में आला कि ज्यादा मौके नहीं मिले खेले तीनों मुकाबलों में पहले में बलेबाजी नहीं आई दूसरे में थोड़े से अनफॉ दिया हाला कि इशान किशन से उमीदें ये भी थी कि वो पारी केंत की और जाते हुए थोड़े बड़े शॉट्स लगाते लेकिन दुर्भागे पूर्ण रहे जहां वो रन आउट हो गए लेकिन इशान किशन का आज का अर्द शतक सालों साल याद रखा जाएगा जहां पर एक इंपॉर्टन्ट मैच में इंपॉर्टन्ट समय पर आया है उनके बल्ले से अर्द शतक तो कुल मिला के ये पांच किलाड़ी है वो जिनके चलते भारत में इस सीरीज पे किया है अपना कबजा सबसे पहले आथे हैं शुबमन गिल, फिर शकरधावन, अक्षर पटेल, दीपक चेहर और इशान किशन इन पांचों में से कौन है आपका सबसे मनपसंदीदा भारतिय किलाड़ी बताइए उसका नाम हमें कमेंट सेक्शन में और साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजे में यूट्यूब पे, पॉलो कर लीजे फेस्बुक पे, जानने के लिए क्रिकेट से जुड़ा और एक लेट इस अबडेट वो भी सबसे पहले